जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 अप्रैल और 17 अप्रैल 2022 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, क्या योग होने वाले हैं, क्या शुभ तिथि होने वाली है और इन सबका प्रभाव आपको कैसे प्रभावित करेगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 16 अप्रैल का दिन शनिवार का दिन है, शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है और इस दिन हस्त नक्षत्र रहेगा सुबह आठ बजकर चालीस मिनट तक। उसके बाद चित्रा नक्षत्र लग जाएगा। हर्षण नाम का योग बना हुआ है। अब चंद्रमा कन्या राशि में है शाम तक, उसके बाद तुला राशि में चले जाएंगे। सूर्य मेष राशि में है, त्रिग्रही योग बना रहे हैं, बुधादित्य राज योग बना रहे हैं अश्विनी नक्षत्र में। अब रवि योग रहेगा इस दिन सुबह तक और अभिजीत मुहूर्त है सुबह के ग्यारह बजकर पचपन मिनट से बारह बजकर सैतालीस मिनट तक। सत्रह अप्रैल का दिन, तो ये रविवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि, चित्रा नक्षत्र सुबह सात बजकर सत्रह मिनट तक, उसके बाद स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। वज्र नाम का योग बनेगा। चंद्रमा आ चुके हैं तुला राशि में, केतु के साथ युति कर रहे हैं और सूर्य मेष राशि अश्विनी नक्षत्र में है। अब इस दिन योग बड़ा उत्तम बना हुआ है, त्रिपुष्कर योग बना है जो अगले दिन तक बनेगा। पूरे 24 घंटे ये योग रहेगा और अगले दिन सुबह तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैतालीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहेंगे, क्या उपाय आप कर सकते हैं, किस तरह से इन दो दिनों का लाभ उठा सकते हैं और अपनी दिनचर्या को कैसे आप बदल भी सकते हैं। तो पहले हम 16 अप्रैल के बारे में जानेंगे कि 16 अप्रैल का दिन आपके लिए किस तरह के ये समय का निर्माण कर रहा है। तो एक तो ये जो दिन है ना, ये दिन बहुत अच्छा है क्योंकि 16 अप्रैल का दिन हनुमान जयंती का दिन है, बजरंग बली का दिन है, पूर्णिमा तिथि है ये। और जब वो चैत्र पूर्णिमा का दिन होता है ना, ये हनुमान जयंती का दिन कहा जाता है। और इस दिन का जो शुभ संयोग है वो ये बन गया है कि इस बार शनिवार का दिन बन रहा है। शनिवार के दिन जो हनुमान जयंती का पर्व मनाया जाएगा तो जो भी जातक बजरंग बली की विधि विधान से पूजा करेगा, मनोवांछित फल की प्राप्ति उसको इस बार होगी।
क्योंकि बहुत ही सुंदर, बहुत ही उत्तम संयोग है और ग्रहों का जो योग है वो और भी अधिक उत्तम है। तो आप इस दिन हनुमान जी की पूजा अर्चना ज़रूर करें। हनुमान जी की मूर्ति या फ़ोटो जो भी है उसको दक्षिण मुँह करके स्थापित करें और खुद एक लाल रंग के आसन पर बैठें। और इस दिन अगर आप भगवा या लाल रंग के वस्त्र धारण कर लें तो क्या बात हो जाए। घी और दीपक और साथ में चंदन की अगरबत्ती, चंदन की ना हो तो कोई सी भी घी का दीपक जलाएँ या चमेली का दीपक जलाएँ और उसमें थोड़ा सा सिंदूर डाल दें दीपक में और उसके बाद लाल रंग के फूल आप उनको अर्पित कर सकते हैं। लड्डू या फिर बूंदी के प्रसाद का भोग लगाएँ या केले का भोग भी लगा सकते हैं और एक मंत्र उसका जप करें। ओम मंगल मूर्ति हनुमते नमः, इस मंत्र का जप करें। ये जो दिन रहेगा ये आपके लिए बहुत उत्तम दिन रहेगा। वैसे भी शनिवार का दिन है, हनुमान जी के उपाय करने से शनि भी प्रसन्न होंगे और हनुमान जी की कृपा भी आपके ऊपर लगी रहेगी। तो इस तरह आप इस दिन का फ़ायदा उठा सकते हैं। बाकी अगर हम राशिफल की बात करें कि किस तरह की दिनचर्या ये आपके लिए रहने वाली है, तो आज आपके लिए खुशियों भरा दिन रहेगा। कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, मन में शांति का भाव रहेगा और पारिवारिक जीवन में भी खुशियों का माहौल बना रहेगा। बजरंगबली की कृपा से और साथ में माँ लक्ष्मी की कृपा से ये दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अनुकूल है। किसी प्रिय से मिलने का योग बना हुआ है। साथ ही जिन लोगों से आपकी पहले कभी अनबन भी हुई थी ना, आज का दिन उनसे बात करने के लिए बहुत अच्छा है। अपनी उस अनबन को आप दूर कर सकते हैं, जो मनों में खटास आई है उसको दूर कर सकते हैं। आपको नए स्रोतों से धन की प्राप्ति का योग भी बना हुआ है। अगर आज आप बड़े भाई का, आपके बड़े भाई हैं और उनका अगर आप आज आशीर्वाद लेंगे और कोई नए काम की शुरुआत करें या कोई आपका शुभ कार्य आज होने वाला है तो आपके उस कार्य में निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। प्रेम प्रसंग ठीक रहेगा, पति पत्नी के बीच बड़े अच्छे सामंजस्य, बड़े अच्छे रिश्ता बना रहेगा। और जो सिंगल लोग हैं, किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उनके लिए भी दिन अनुकूल है, आज आप प्रपोज कर सकते हैं। पार्टनर को अपनी इच्छाओं और भावनाओं के भावनाओं में बांधने की कोशिश ना करें बस। किसी भी तरह की ज़ोर ज़बरदस्ती, किसी भी तरह की बातों को थोपना, इन चीजों को आपको जरूर अवॉइड करना होगा। बाकी जो खाली वक्त होगा आपका वो किसी रचनात्मक कार्य से आप जुड़ सकते हैं। और अगर आप कई लोग एक साथ, कॉलेज की बात हम कर रहे हैं, अगर आप अपने दोस्तों के साथ रहते हैं तो आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा, अपनी वाणी पर थोड़ा संयम रखना होगा, कुछ ना कुछ ऐसी स्थिति बन सकती है। बाकी ये जो दिन है ये काफी उत्तम है, एनर्जेटिक दिन रहेगा और फायदेमंद दिन आपके लिए साबित होगा। यानी हर मामले में मुझे आज का दिन जो है वो आपके लिए बहुत उत्तम दिखाई दे रहा है। बजरंग बली की कृपा से ये दिन काबिल तारीफ है। अब 17 अप्रैल के बारे में जान लेते हैं। 17 अप्रैल का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। एक तो इस दिन जो योग है वो बड़ा अच्छा बना हुआ है, त्रिपुष्कर योग। त्रिपुष्कर तीन गुना लाभ दिलाने वाला, यानी जो प्रयास आप करेंगे उनका लाभ जरूर मिलेगा। आज किस्मत आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलेगी। जो इस राशि के बिजनेसमैन हैं उनके लिए आज सबसे अधिक फायदे का दिन है। या आप नए काम की शुरुआत करने के बारे में सोच रहे हैं तो भी आज आपके लिए अच्छा दिन है। धन लाभ के साथ खुशियों का आगमन होगा और स्टूडेंट्स के लिए भी दिन जो है वो काफी अनुकूल रहने वाला है। आ, करियर के क्षेत्र में बेहतर परिणाम आपको मिल सकते हैं। पैसों के लेन देन से आज थोड़ा दूरी बनाकर रखें तो अच्छा है। आज कुछ सुनहरे अवसर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। बेशक ये छुट्टी का दिन है, लेकिन कुछ ना कुछ सुनहरे अवसर आपको जरूर मिलने वाले हैं। आपकी जो स्थिति है ना वो पहले से अधिक मजबूत होती दिखाई देगी। विवाहित लोगों के लिए आज काफी अनुकूल दिन है। परिवार के साथ कहीं आज आप घूमने फिरने की प्लानिंग कर सकते हैं और पार्टनर के साथ शाम का समय बड़ा अच्छा रहेगा। किसी को प्रपोज करना चाह रहे हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि आज आपका प्रपोजल स्वीकार किया जा सकता है। पार्टनर से सुख मिलेगा, संतान के साथ अच्छे समय आप अच्छे समय का निर्माण करेंगे और साथ में लव लाइफ के लिए भी ये जो दिन है ना ये बहुत अच्छा है। कुल मिलाकर ये दोनों ही दिन हम आपके लिए कह सकते हैं कि ये खुशियों की सौगात लेकर आए हैं आपके जीवन में और दिन भी इतने अच्छे हैं। हनुमान जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होने वाला है। हर चीज में आप इन दो दिनों को बड़ा अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें।